Hello my dear students, आप सबकी एडवांस की तैयारी बहुत शानदार चल रही होगी। इसी उम्मीद के साथ मैं आप सबको शुभकामनाएं देता हूं कि आप सबका बहुत बढ़िया से पेपर जाए, बहुत बढ़िया आपकी रैंक आए और अगले साल का गणेश चतुर्थी जो है वो आप किसी आईआईटी कॉलेज में बनाया, वो भी ऑफलाइन क्लास के साथ। जी हाँ, आप सभी को गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। विघ्नहर्ता और सिद्धि विनायक और बुद्धि के दाता हमारे देवता जो पह-, सबसे पहले पूजे जाते हैं गणपति जी का आज आपको पता है महोत्सव शुरू हो चुका है। उसी महोत्सव के उपलक्ष्य में मैं भी थोड़ा सा जो है ज्ञान जो मुझे पता है, जो मुझे अनुभव पता है थोड़ा सा मेरे 23 साल के टीचिंग करियर से, उस अनुभव के निचोड़ से कुछ ऐसी चीज़ें आपके लिए एडवांस के पेपर से संबंधित लेके आया हूं जो आपके बहुत काम की है। बच्चे, एडवांस का पेपर, जेईई एडवांस, और वो भी मैथ्स, आप तो सब जानते हैं कि मैथ्स ने तो अभी तक मेंस में भी अपनी ग्रेविटी बना के रखी हुई है। यदि मेंस के सारे के सारे इस साल के पेपर भी आप हर शिफ्ट के उठा लें, किसी भी अटेम्प्ट के उठा लें, यदि पेपर देखेंगे तो मैथ्स का ही पेपर है जिसके लिए सबने कहा है कि सर लेंदी है, टफ है। यस बच्चे, तो यहां पर हमें एडवांस के लिए तो अब तैयार होना ही है कि मैथ्स बहुत बढ़िया आने वाला है। जब मेंस में इतना बढ़िया आ रहा है तो एडवांस में तो माशाअल्लाह क्या आने वाला है आप सबको पता है। जी हाँ, तो ऐसे केस में अब मजदूरी करने वाले किसी भी तरह से सफलता नहीं पा सकते। अब स्मार्टनेस का समय है और जैसा मैंने कहा बुद्धि के दायक गणेश जी का दिन है, तो आज तो स्मार्टनेस की ही बात करनी चाहिए, बुद्धि की ही बात करनी चाहिए कि हाँ मजदूरी नहीं करेंगे आज, आज हम स्मार्टनेस की बात करेंगे कि आखिर इस कम समय में हम किन चीजों को मैथ्स में तैयार करें कि हमारा जो मैथ्स का पेपर है वो बहुत बढ़िया हो जाए। जी हाँ, कुछ छोटी-छोटी चीजें आज मैं सा-, आपके सामने लेके आया हूं माइक्रो टॉपिक्स के लेवल पर जो महत्वपूर्ण टॉपिक हैं जिन पर क्वेश्चन आने की संभावना सबसे ज्यादा है। जी हाँ, इन पर क्वेश्चन आने की संभावना सबसे ज्यादा है और ये पूरा का पूरा निचोड़ मेरे 23 साल के अनुभव का है भैया, कहीं से भी चुराया हुआ नहीं है, कहीं से भी पोलराइज्ड नहीं है, बायस्ड नहीं है, अपनी ही मेहनत और अपने ही दिमाग का निचोड़ आपके सामने रखने वाला हूं और उम्मीद करता हूं कि जो अनुभव है उसके हिसाब से आज तक भी ऐसी चीजें सही निकली हैं तो आगे भी सही निकलेंगी। हाँ, लेकिन भैया ऐसा मत करना सर आपने वो हाँ टॉपिक बताया था उसका तो क्वेश्चन ही नहीं आया, अब आ जाओ खोपचे में ना। भैया ये ध्यान रखना भाई, मैं अपने अनुभव के हिसाब से चीजें बता रहा हूं, लेकिन पेपर मैंने नहीं बनाया है, ये भी आपको ध्यान रखना होगा। जी हाँ, पेपर बनाने वाला हो सकता है कि किस माइंडसेट के साथ बना रहा है, उसने मेरा वीडियो देख लिया, अच्छा शर्मा जी ने ये, ये टॉपिक दिए हैं ना, ये तो देंगे ही नहीं, भैया ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन तैयार रहें। शर्मा जी के दिन इतने बुरे नहीं आए अभी कि कोई हाँ शर्मा जी को देखकर जो है टॉपिक बदल दे। यस, हम शुरू करते हैं हमारा yes important micro topics mathematics for JEE Advanced 2021।
आप सबको पता है कि आईआईटी खड़गपुर जो है वो पेपर बना रहा है, इससे पहले भी दो बार बना चुका है आईआईटी खड़ग, हाँ खड़गपुर, अरविंद केजरीवाल जी भी वहीं से निकले हुए हैं। तो आप सबको पता है कि पेपर तो भैया बहुत बढ़िया बन सकता है और बदल भी सकता है तुरंत। तो जी अब हम शुरू करते हैं हमारा कि इस साल आईआईटी खड़गपुर क्या-क्या दे सकता है, किन टॉपिक्स पर दी जा सकती है चीजें। वो मैं चैप्टर वाइज आपको सब टॉपिक बताऊंगा कि इन चैप्टर में आपको इन टॉपिक्स का विशेष ध्यान रखना है रिवीजन करते वक्त। यस, बेसिक मैथ्स से ही शुरू करते हैं। सबसे पहला टॉपिक जो आपको पढ़ाया जाता है बेसिक मैथ्स, उसमें क्या-क्या आ सकता है बच्चे। बेसिक मैथ्स के अंदर एक तो मॉड्यूलस फंक्शन, इस पर वो किसी भी तरह का क्वेश्चन नॉर्मली दे देते हैं। इवन if यहाँ मॉड्यूलस फंक्शन में तो आपको पता है कि वो डिफरेंशिएबिलिटी और इन सबके क्वेश्चन भी बना देते हैं। मॉड्यूलस फंक्शन का एक फंक्शन दे दिया, कहाँ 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 नॉन डिफरेंशिएबल है, कहाँ कहाँ डिफरेंशिएबल है, इसकी मिनिमम वैल्यू कहाँ है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या है, ये सब चीजें भी पूछी गई हैं। और ये सब मैक्सिमम मिनिमम या डिफरेंशिएबिलिटी का लेना देना कहीं डिफरेंशिएबिलिटी या मैक्सिमम मिनिमा से नहीं है, ये मॉड्यूलस फंक्शन के ग्राफ से है। इस पर क्वेश्चन की बहुत संभावना रहती है और इस बार भी है। लॉगरिथमिक इक्वेशंस, लॉग की इक्वेशंस और उसमें मल्टीपल ऑप्शंस बना देना, ये एक परमानेंट शगल है जेईई एडवांस का, कई बार ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। इसके बाद आ जाते हैं हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन। बच्चे क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये एक स्कोरिंग चैप्टर है, मैं आपको ये भी बताता रहूंगा साथ साथ में कि ये चैप्टर स्कोरिंग है, इस पर थोड़ा सा विशेष ध्यान देना, इसके क्वेश्चन को कोशिश करना कि करके आए। क्वाड्रेटिक इक्वेशन के नॉर्मली क्वेश्चन आसान आते हैं, इनको समय दें, इनके साथ समय की कंजूसी ना करें, जल्दबाजी ना करें। ये क्वेश्चन स्कोरिंग क्वेश्चंस होंगे, इनको जरूर करना है, पेशेंस के साथ करना है। तो इसमें सबसे पहली बात लोकेशन ऑफ रूट, जी हाँ लोकेशन ऑफ रूट का क्वेश्चन, लेकिन इसमें लोकेशन ऑफ रूट में इस बात की संभावना बहुत कम है कि वो आपको क्वाड्रेटिक देखिए पूछेगा कि इसके रूट जो हैं वो वन और टू के बीच में हो या वन से ज्यादा हो, टू से कम हो, बहुत स्ट्रेट नहीं आएगा, एडवांस का पेपर है, थोड़ा बहुत घुमा के आएगा। वो आपसे कहेगा कि भाई फ्रैक्शनल पार्ट एक्स में क्वाड्रेटिक दे दिया, इससे रियल सोल्यूशन आए, इससे रियल सोल्यूशन आए। तो अब आपको समझ में आएगा फ्रैक्शनल पार्ट एक्स को टी लोगे तो भैया टी का जो सोल्यूशन आए, वैल्यू है वो जीरो से वन में आनी चाहिए, क्योंकि फ्रैक्शनल पार्ट जीरो से वन में। जी हाँ, इस तरह के क्वेश्चन की संभावना है। सूडो क्वाड्रेटिक भी वही बात है जो लोकेशन रूट में मैंने बोला कि भैया एक्स में क्वाड्रेटिक ना देके किसी फंक्शन में क्वाड्रेटिक देगा, तो इन दोनों की बहुत संभावना है। थियरी ऑफ इक्वेशन पे बहुत फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन होते हैं, डायरेक्ट नहीं होगा तो कम से कम क्वेश्चन में इसका यूज बहुत ज्यादा होता है। बहुत सारे क्वेश्चन में थियरी ऑफ इक्वेशन में sum of root, sum of product of root taking two at a time, इन सब का यूज होता है। तो ये एक बार आप देख लें, बहुत जरूरी है। बढ़ते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन, देखिए आखिरी तक सुनिएगा, बहुत काम की चीजें हैं सारी। तो ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन जो है उसमें ये ट्रिगो का क्वेश्चन यदि पेपर में आता है तो सबसे ज्यादा संभावना है कि वो ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन वाले चैप्टर से आएगा। और ये फिर स्कोरिंग है, आसान है, इसमें कुछ नहीं। मैं नॉर्मली जो क्वेश्चन आते हैं वो मैं हाँ क्या कहते हैं डिफरेंट टाइप से फैक्टराइज करके छोटी छोटी सी इक्वेशन में बदल के क्वेश्चन सॉल्व होने वाला होता है।
आपको कुछ ऐसा इक्वेशन दे दिया जिसको आपने सम को प्रोडक्ट में बदला, फैक्टराइज हो गया, प्रोडक्ट को सम में बदला, फैक्टराइज हो गया, आपने क्वाड्रेटिक क्यूबिक को फैक्टराइज कर लिया, इस तरह से फैक्टराइज करके sin x equals to half, sin x is equals to minus one by three, ऐसे जो हाँ क्या कहते हैं छोटे छोटे से इक्वेशन है उनमें बदलेगी इक्वेशन और वहां से number of solution, general solution, सबसे ज्यादा संभावना होती है नंबर ऑफ सोल्यूशन की, या पैरामीटर देगा इस इक्वेशन में ए है, ए की वैल्यू बताओ जिससे कि इस इक्वेशन का कोई रियल सोल्यूशन एग्जिस्ट करे, इस तरह के क्वेश्चन की संभावना है। तो इस तरह के क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेनी है। अब बढ़ते हैं sequence and series. Sequence series में सबसे ज्यादा प्यारा जो जेई को है वो है एपी। एपी में बहुत सारी प्रोफाइल होती है क्वेश्चन की, तो सबसे ज्यादा संभावना जो है वो एपी से ही क्वेश्चन आने की होती है। एपी और जीपी में भी क्वेश्चन आने की जो संभावना है वो है मेरे बच्चे प्रॉपर्टीज से। एपी और जीपी की जो प्रॉपर्टीज हैं उस पर काफी क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। कुछ स्पेशल सीक्वेंसेस जो कि मेनली एपी से बनी हुई होती हैं, या यूं कहूं मैं डायरेक्टली कि भाई एपी की बेसिक डेफिनेशन से बहुत सारी सीक्वेंस बन जाती हैं, तो उन पर भी क्वेश्चन बहुत फ्रिक्वेंटली देखने को मिलता है। और बात करें तो फिर आता है ये सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक इस चैप्टर का, एएम, जीएम और एचएम, मींस की इनइक्वालिटी। जो आप सबको पता है कि भाई AM greater than equals to GM greater than equals to HM होता है, और ये आपस में इक्वल कब होते हैं, जब नंबर्स इक्वल हो जाएं। इस बात पर क्वेश्चन बहुत ज्यादा संभावना है कि मिले आपको। और आखिरी में बात करेंगे special sequence method of difference. आप सबको पता है कि नॉर्मली ऐसी बहुत सारी सीरीज आपने करी होगी जिसमें सीरीज का एनथ टर्म दो अलग-अलग नंबर की फॉर्म में डिफरेंस की फॉर्म में स्प्लिट करके लिखा जाता है, और फिर जब यहां n की वैल्यू रखते हैं और फिर सबको ऐड करते हैं तो समेशन में मैक्सिमम टर्म्स कैंसिल हो जाती हैं, कैंसिलेशन का एक पैटर्न बनता है। बहुत सारे क्वेश्चन मैंने भी आपको कराए हैं, जी हाँ, फैक्टोरियल में भी कराए, एनसीआर में भी कराए हैं, एपी वाले सेगमेंट में भी कराए, बहुत सारे क्वेश्चंस आपको ऐसे देखने को मिलते हैं। तो ये क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है क्योंकि जेई को इस प्रोफाइल से सबसे ज्यादा प्यार है इस चैप्टर के अंदर। आगे बढ़ते हैं बच्चे और सोल्यूशन ऑफ ट्रायंगल। एसओटी में बहुत ज्यादा कुछ नहीं आता है, बहुत सारे फॉर्मूले हैं, बहुत सारी चीजें आपने याद करी होंगी, आप ज्यादा परेशान ना हो। यहां यदि एक क्वेश्चन आया तो इस बात की सबसे ज्यादा संभावना है कि वो साइन और कोसाइन रूल पर हो। एरिया ऑफ ट्रायंगल पे डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएगा एसओटी का, लेकिन किसी क्वेश्चन में एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला या कॉन्सेप्ट यूज होगा, इस बात की बहुत संभावना है। तो ये चीजें आप रिवाइज कर लें, साइन कोसाइन रूल पर एक दो क्वेश्चन कर लें बच्चे, ये संभावना सबसे ज्यादा है एसओटी के अंदर। वरना एसओटी में गंदगी फैलाने का तो कोई लिमिट ही नहीं है, ज्योमेट्री बहुत जबरदस्त तरीके से यूज की जा सकती है। तो वो क्वेश्चन जो है, यदि रैंक डिसाइड करने वाले क्वेश्चन की बात करें तो एक क्वेश्चन यहां से आने की पॉसिबिलिटी होती है कि सर्कल के साथ एसओटी में ज्योमेट्री क्लब करके मजेदार क्वेश्चन बन जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। डिटर्मिनेंट, यस, ज्यादा कुछ ना करें, बहुत ही आसान चैप्टर है, स्टार लगा देते हैं भैया। ये सबसे आसान अलजेब्रा का चैप्टर है जिसके क्वेश्चन के बनने की संभावना बहुत ज़्यादा है और यहाँ सबसे ज़्यादा यूज जो होता है प्रॉपर्टीज ऑफ डिटरमिनेंट। जी हाँ, एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। और इसके बाद बात करें मल्टीप्लिकेशन। मल्टीप्लिकेशन में भी आपको पता है कि दो डिटरमिनेंट देखिए मल्टीप्लिकेशन कोई नहीं पूछेगा आपसे, आपसे वो एक डिटरमिनेंट देगा उसको फैक्टराइज कराएगा। जैसे इस तरह का क्वेश्चन आपने काफी फ्रिक्वेंटली देखा है, याद होगा, A square plus B square plus C square, A B plus B C plus C A plus, ऐसे ही यहां भी आपने देखा होगा कि इसको आप ऐसे स्प्लिट कर लेते हैं कि यहाँ ए और यहाँ ए, यहाँ पर आपने देखा कि भैया ऐसे ही यहाँ पे बी, तो ये ए स्क्वायर, इसी तरह से फिर आपने देखा कि भैया A square plus B square plus C square, तो बी सी सी। फिर अब देखो B C A, A B plus B C plus C A, इस तरह से स्प्लिट करने वाले क्वेश्चन की संभावना बहुत ज्यादा है। और आखिरी में ये डिटर्मिनेंट का सबसे जबरदस्त कॉन्सेप्ट जिस पर सबसे ज्यादा क्वेश्चन आज तक आए हैं, चाहे किसी भी आईआईटी ने बनाया हो, और वो है सिस्टम ऑफ इक्वेशन, जिसमें आपको पता है एक्स वाई जेड की तीन इक्वेशन होती हैं, उनके नंबर ऑफ सोल्यूशन, उनके सोल्यूशन की नेचर, क्रैमर्स रूल जिसे आप कहते हैं, जी हाँ क्रैमर्स रूल, इस पर भी क्वेश्चन बहुत ज्यादा देखने को मिले हैं और सबसे ज्यादा आने की संभावना इस साल भी है। आगे बढ़ते हैं बच्चे, और अब स्ट्रेट लाइन की बात करें, अलजेब्रा से हम अब मूव कर गए हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। हम पहले इलेवेंथ के सारे चैप्टर्स जो है उनसे निकाल के बताएंगे आपको, फिर आएंगे ट्वेल्थ के चैप्टर्स पे। स्ट्रेट लाइन, जी हाँ, ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में एक आसान सेगमेंट माना जाता है। इस पर बहुत ज्यादा क्वेश्चन वैसे तो नहीं देखो, वैसे तो स्ट्रेट लाइन का यूज सब जगह होता है, लाइन की इक्वेशन निकालने वाले क्वेश्चन हमें कहीं भी देखने को मिल जाते हैं, किसी भी चैप्टर में देखने को मिल जाते हैं, तो उनकी बात मैं नहीं कर रहा हूं। मैं बात करूंगा स्ट्रेट लाइन से नॉर्मली जो है कॉन्करेंसी ऑफ थ्री लाइंस के क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी बहुत हाई है, और साथ ही साथ लोकस और एंगल बाइसेक्टर, लोकस और एंगल बाइसेक्टर पर भी क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया बनते हैं और यहां से भी संभावना इस साल बहुत ज्यादा है, तो इन पर विशेषकर प्रैक्टिस कर लें। एक सेगमेंट और मैं आपसे यहां कहूंगा कि इस तरह का कॉन्सेप्ट जिसमें एक लाइन दूसरी लाइन से एक दिए हुए एंगल पर इंक्लाइंड है और एक फिक्स पॉइंट से पास हो रही है, तो आपको पता है ऐसी एक्चुअली दो लाइन होती हैं और यदि इस लाइन का दी हुई लाइन का स्लोप टेन थीटा है तो हमें यहाँ पे इन लाइन का स्लोप निकालना होता है, वो slope tan theta plus minus alpha होता है। ये वाला कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा यूज होता है, इसके भी यूज होने की संभावना है पेपर में। यस, आगे बढ़ते हैं। सर्कल, इस पर मैं गोला बनाऊंगा, इसका क्वेश्चन पढ़ लें, पढ़कर ही देख के समझ में आ जाएगा कि इसमें कहीं ना कहीं उसने बहुत सारी चीजें घुमाई हुई हैं, ये शायद ज्योमेट्री के साथ खेल रहा होगा। उस क्वेश्चन को तुरंत प्रभाव से पहले टाइम पर पहले अटेम्प्ट में छोड़ दें और आखिरी में करें।
सर्कल पे गंदगी फैलाने की पूरी संभावना रहती है और इस साल भी संभावना है। यदि आपने सर्कल का क्वेश्चन पढ़ा, उसने टेंजेंट और इस तरह की इक्वेशन का क्वेश्चन पूछा तो आप कर दें, लेकिन जहां लगे कि इसने कुछ ज्यादा घुमाया हुआ है, स्केच बनाने में आपको लग रहा हो कि गड़बड़ है, तो आप रुक जाएं, आगे बढ़ें, बाकी क्वेश्चन करें, फिर इस पर आएं। और इस पर क्वेश्चन जो है वो एक्सटर्नल पॉइंट से टेंजेंट की बात की संभावना बहुत ज्यादा है, जो आप सबको आता होगा कि एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट बनती हैं बच्चे, और आपको पता है कि ये पॉइंट है तो इस पॉइंट से पास होने वाली लाइन की इक्वेशन लिख लेते हैं और टेंजेंसी की condition P equals to R लगा देते हैं कि सेंटर से इस लाइन का डिस्टेंस रेडियस के इक्वल। साथ ही साथ इन हाँ, टेंजेंट्स के बीच में एंगल क्या और टेंजेंट का लेंथ जो आपको पता है रूट एस वन होता है वो सब, और इस क्वाड्रिलेटरल का एरिया, साथ ही साथ ये बनने हाँ, सर्कम सर्कल, इन सब पर भी क्वेश्चन, तो एक बार इसको जरूर देख लीजिएगा, बहुत काम का है। Relative position of two circle, दो हाँ दो सर्कल की रिलेटिव पोजीशन की दोनों बाहर हैं, एक दूसरे को टच कर रहे हैं, एक दूसरे को एक्सटर्नली कट कर रहे हैं, इंटरनली टच कर रहे हैं, और उनकी कॉमन टेंजेंट, इस पर भी एक बार थोड़ा सा रिवीजन देके गौर कर लेना, ये भी काम का है। फैमिली ऑफ सर्कल, जी हाँ थोड़ी संभावना, मैं बहुत ज्यादा संभावना नहीं बोलूंगा, लेकिन थोड़ी संभावना फैमिली ऑफ सर्कल की है। ऑर्थोगोनलिटी फिर एक बहुत काम का कॉन्सेप्ट है, इस पर भी क्वेश्चन आने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। आगे बढ़ते हैं, बाइनोमियल थ्योरम पर आ जाते हैं। इलेवेंथ के टॉपिक्स खत्म होने को हैं। जी हाँ, बाइनोमियल थ्योरम की बात करें बच्चे, इसके क्वेश्चन कुछ समय से देखने को मिल रहे हैं, तो वो नॉर्मली जो क्वेश्चन दे रहा है वो एक्स की किसी पर्टिकुलर पावर का कोफिशिएंट पूछ रहा है, लेकिन यहां पे वो कैलकुलेटिव दे रहा है, तीन तीन बाइनोमियल एक्सपांशन दे दिए और फिर उनसे कॉम्बिनेशन बना के एक्स पावर सेवन का कोफिशिएंट निकलवा रहा है, एक्स पावर सेवनटीन का निकाल रहा है। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत हाई है, क्योंकि बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं पिछले कुछ सालों से। फिर भी हम यहां पे बात करें तो देखिए रैशनल टर्म्स के क्वेश्चन की संभावना है, कितनी रैशनल टर्म्स। जनरल टर्म पर जो बेस बाकी प्रोफाइल है, जैसा मैंने कहा कि x power seven का कोफिशिएंट, x power seventeen का कोफिशिएंट, x से फ्री टर्म, जी हाँ इसके क्वेश्चंस दो चार क्वेश्चन करके आप इनका रिवीजन कर लें। आसान चैप्टर है, आसान कॉन्सेप्ट है, बहुत ज्यादा कुछ नहीं घुसेगा। फिर समेशन ऑफ सीरीज, एनसीआर की सीरीज हमें कहीं ना कहीं पेपर में देखने को मिलती ही है, डायरेक्ट क्वेश्चन ना आए लेकिन कहीं ना कहीं एनसीआर की सीरीज किसी न किसी क्वेश्चन में काम आती है। दो पेपर में कम से कम एक क्वेश्चन ऐसा मिलेगा जहां ऐसी कोई सीरीज काम आ रही हो। आगे बढ़ें तो पीएनसी, पीएनसी के क्वेश्चन के लिए भी आपसे कहूंगा कि पहली बार में ना करें। यदि आपको बहुत अच्छे से आता है और आप क्वेश्चन पढ़ लिए हैं, आपको लग रहा है कि स्टेट हो जाएगा तो करें, वरना पहली बार में ना करें। आखिरी में जब समय बचता है तब आप इस पर आएं। और इस पर जो संभावना है क्वेश्चन की, वो बेसिक पर क्वेश्चन आने की सबसे ज्यादा संभावना है। बेसिक यानी फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग पर सबसे ज्यादा संभावना। फिर बात करें फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग में जानते हैं आप, ये होगा इतने तरीके से, ये होगा इतने तरीके से, ये होगा इतने तरीके से, सबके तरीके मल्टीप्लाई कर दो, सबको करना है तो, और किसी एक को करना है तो सबको ऐड कर दो। Fundamental principle of addition and multiplication, जी हाँ, उसी पर सबसे ज्यादा संभावना।
<coughs> ऑब्जेक्ट्स का ग्रुप्स के अंदर डिवीजन। 20 ऑब्जेक्ट को 5 5 7 के ग्रुप में बनाना है। जी हाँ, 5 5 7 और इसी तरह से आपको दिख रहा है 3। 20 ऑब्जेक्ट दे दिए, 5 5 7 3 के ग्रुप बनाने, 4 ग्रुप बनाने, कैसे बनाएंगे, उनको कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। जी हाँ, डिवीजन इनटू ग्रुप्स को एक बार आप रिवाइज कर लीजिएगा। आप सबको पता है कि यदि total M plus N plus P object होते हैं और आपको एक ग्रुप एम ऑब्जेक्ट का बनाना है, एक एन का बनाना है, एक पी का बनाना है, तो ये वाले क्वेश्चन हमने क्लास में बहुत किए हैं। इतने तरीके से ग्रुपिंग की जा सकती है, इस पर भी क्वेश्चन मिलेगा। और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अलाइक ऑब्जेक्ट, एक जैसे ऑब्जेक्ट का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे किया जाता है, और डिवाइजर प्रॉब्लम, ये भी जेई का एक बहुत ही फेवरेट हाँ क्या कहते हैं कॉन्सेप्ट है, जिस पर बार बार क्वेश्चन देता है कि हाँ आपको दे दिया नंबर, उसके हाँ प्राइम क्या कहते हैं फैक्टर करके डिवाइजर या उसके एलसीएम और जी सी हाँ एचसीएफ, इनकी बात कर रहा होता है। इस पर भी क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। आगे बढ़ते हैं बच्चे, मैट्रिसेस, फिर एक आसान चैप्टर, ध्यान दीजिए इसमें एक संभावना होती है कि इसका क्वेश्चन पीएनसी के साथ क्लब होके आता है या प्रोबेबिलिटी के साथ क्लब होके आता है। ऐसी संभावना यदि आपको दिखे वहां पेपर में तो फिर आपको आखिरी में करना है, शुरू में नहीं करना है, वरना मैट्रिसेस का क्वेश्चन बहुत आसान होता है, लेकिन एरर की संभावना बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे होते हैं, हम बहुत सारे लोग ए बी के स्क्वायर को तुरंत प्रभाव से ए स्क्वायर बी स्क्वायर लिख रहे होते हैं, जो बहुत ही गलत है। इस तरह की एरर, जी हाँ, हम नॉर्मल एल्जेब्रा लगा देते हैं मैट्रिसेस में, ये एक एरर की संभावना है, बच के रहें। ऐसे आपको पता है कि A B into A B होता है। मल्टीप्लिकेशन का एसोसिएटिव रूल, सम का रूल, ये सब जो प्रॉपर्टीज हैं आपको पता है एडिशन मल्टीप्लिकेशन की, उन पर क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी काफी रहती है और इस साल भी हैं। और वेरियस टाइप ऑफ मैट्रिसेस का मतलब मेरा यहां से आप सबको पता होगा, idempotent matrix, involutory matrix, orthogonal matrix. जी हाँ, इनकी डेफिनेशन को एक बार देख लेना, ये काम की डेफिनेशन है। आगे बढ़े बच्चे तो फंक्शन, कैलकुलस शुरू हो गया है। कैलकुलस का पहला चैप्टर, इसमें बहुत ज्यादा घुसने की जरूरत नहीं है, ये अथाह है, समुद्र है। और सबसे बड़ी बात है, इस समुद्र में बहुत कम जगह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे ज्यादा संभावना है मेरे बच्चे कंपोजिट फंक्शन और क्लासिफिकेशन फंक्शन और फंक्शन की। कंपोजिट फंक्शन के यानी फॉग गॉफ निकालने वाले क्वेश्चंस या उनके डोमेन की बात कर सकता है, उनकी रेंज की बात कहां बात कर सकता है, या फिर वो बात करेगा तो क्लासिफिकेशन ऑफ फंक्शन आप जानते हैं, many one onto, one one into, इस सब की बात कर सकता है। इसके कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके समझ लेना, ये रिवीजन कर लेना, ये बहुत काम का है। और यदि इसके बाद संभावना है तो फंक्शनल रूल पर बेस्ड क्वेश्चन, उसने हमारा फंक्शन इस रिलेशन को सेटिस्फाई करता है, फंक्शन बताओ या फंक्शन की कोई प्रॉपर्टी बताओ या फंक्शन की किसी पॉइंट पे वैल्यू बताओ, इस तरह के क्वेश्चन भी देखने को मिलते हैं, आपने किए भी होंगे फंक्शनल रूल, ठीक है ना। सबसे ज्यादा इन्हीं पर संभावना है, बाकी ज्यादा दिमाग न लगाएं फंक्शन में, मैंने कहा ना अथा है और आता कम जगह से है। अब बात करते हैं आईटीएफ, एक गंदा चैप्टर बोलते हैं, लेकिन मैं कहता हूं बहुत आसान चैप्टर है, बस आप ये चीजें पढ़ लें। आप ये ध्यान रखें कि हमारे जो स्टैंडर्ड इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं उनकी डोमेन रेंज का क्वेश्चन में यूज बहुत जबरदस्त तरीके से होता है। आईटीएफ का क्वेश्चन आता है तो भैया मेनली यही तीन संभावनाएं, इसके बाहर कुछ नहीं आता। क्या कि या तो डोमेन रेंज का यूज करके क्वेश्चन सॉल्व करने वाला क्वेश्चन होगा, और या फिर होगा इस प्रॉपर्टी को यूज करके। प्रॉपर्टी नंबर टू बताया गया होगा आपको, sine inverse sine x, cos inverse cos x, tan inverse tan x, मैंने लिखा ना ये और सेम, इस प्रॉपर्टी पर बेस्ड क्वेश्चन, एक बार इसका रिवीजन जरूर कर लेना, सबसे ज्यादा संभावना इसी की है। और नहीं तो सीरीज तो आप जानते ही हैं, जिसमें आपको पता है कि आप नॉर्मली सीरीज को इस फॉर्म में ब्रेक कर देते हैं, सीरीज के अंदर जो भी लिखा हुआ है उसको इस फॉर्म में अरेंज करके उसे ऐसे लिख देते हैं कि tan inverse x minus tan inverse y, और जब एन की वैल्यू रखते हैं तो फिर वही कैंसिलेशन का पैटर्न बनता है, कैंसिल होता है। इस तरह की सीरीज पर भी क्वेश्चन पूछे गए हैं और बहुत संभावना है इस साल भी। चलिए जी आगे बढ़ते हैं बच्चे। लिमिट, ये फिर एक स्कोरिंग चैप्टर है और इसमें बहुत ज्यादा घुसने की जरूरत नहीं है। आप एक तो ध्यान रखें कि इन्फिनिटी पे लिमिट की क्वेश्चंस की बहुत पॉसिबिलिटी है। दूसरा trigonometric limits, sine x upon x आप सबको पता है जीरो पे लिमिट कितनी होती है भैया, साइन एक्स अपॉन एक्स की जीरो पे लिमिट वन होती है, टेन एक्स अपॉन एक्स की होती है, वो यहीं पर one minus cos x upon x square का जीरो पे लिमिट कितना होता है वन बाई टू। बस वो इन्हीं को घुमा घुमा के इन्हीं के आगे पीछे घूम रहा होगा, आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। मैंने बहुत सारे क्वेश्चन आपको कराए हैं कि जैसे वन माइनस कॉस ऑफ, यदि वो ऐसे बात करे x square minus two x और मान लीजिए प्लस वन और यहाँ limit as x approaches to one की बात करें तो भैया आप सबको पता है एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर है, इसका स्क्वायर का स्क्वायर आपको देना है, जो एंगल जीरो जा रहा है उस एंगल का स्क्वायर देना है, तो लिमिट हाफ, यानी जिसको जो चाहिए इस फॉर्मूले की फॉर्म में अरेंज करने के लिए वो दें और आसानी से क्वेश्चन निकाल के आए। एक वन पाई इन्फिनिटी को एक दो क्वेश्चन सॉल्व करके जी हाँ अपने ग्रिप में कर लेना, इस पर भी क्वेश्चन आएगा, ये मान लो आप। यस जी हाँ, और some special cases and geometrical limits, यदि लिमिट से कुछ अच्छा क्वेश्चन निकाला गया तो इसकी बात है, और अच्छा नहीं निकाला गया तो यही है, इससे आगे बात नहीं करनी। यदि हम रैंक चाहते हैं कि हम रैंकर हैं, हम उस लेवल के हैं, तो भैया इस पार्ट को जरूर कर लेना। ज्योमेट्रिकल लिमिट और स्पेशल केसेस का मतलब आपको पता है कि कुछ इस तरह के केसेस के क्वेश्चन मैंने भी क्लास में कराए हैं। F x to the power n, जहां ये एन इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा हो तो तीन केसेस बनाते थे, एक बार एफ एक्स को लेस देन वन, एक बार ग्रेटर देन वन, एक बार इक्वल्स टू वन, इसका रिवीजन कर लेना यदि आप रैंकर्स हैं। और यदि आप सिलेक्शन चाहते हैं तो इस पर दिमाग न लगाएं, इनसे काम चलाएं। जी हाँ, इनसे काम चलता है और बढ़िया चलता है। यस, आगे बढ़ते हैं, कंटिन्यूटी। यस बच्चे, यहां पर बहुत ज्यादा बहुत सब कुछ है, लेकिन ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। कंपोजिट फंक्शन की कंटिन्यूटी के दो चार क्वेश्चन करके प्रैक्टिस कर लो। इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम, जी हाँ, ये डायरेक्टली क्वेश्चन इसका नहीं आएगा, लेकिन इसका क्वेश्चन आपको एलएमवीटी आरएमवीटी इनके साथ मिक्स होके मिलने की बहुत ज्यादा संभावना है कि इन तीन में से कोई दो थ्योरम एक साथ ऑप्शन बना के क्वेश्चन बना दिया गया। कई क्वेश्चन आपने एडवांस के किए होंगे, पर हाँ पीवाईक्यूज वहां आपने देखा होगा इनकी मिक्सिंग। अच्छे क्वेश्चन में इसकी संभावना है। बाकी साधारण समझदार जो सिलेक्शन के लिए फाइट कर रहे हैं वो लोग सिर्फ इससे काम चला सकते हैं बहुत आराम से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चे। यहां पर डिफरेंशिएबिलिटी की बात करें, इसमें सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटी इस वाले की है। वो आपको एक फंक्शन देगा और कहेगा कि ये फंक्शन इस इंटरवल में कॉन्टिन्यूअस और डिफरेंशिएबल है, और उसमें आपको कोई पैरामीटर दे देगा ए बी की, भैया ए बी की वैल्यू बताओ जिसके लिए कॉन्टिन्यूअस और डिफरेंशिएबल है। इसमें बस आपको ध्यान रखना होता है, क्लास में बताया भी कि पहले फंक्शन को कॉन्टिन्यूअस बनाना फिर डिफरेंशिएबल बनाना। आपके पास उस पैरामीटर की इक्वेशन आ जाएंगी, एक है तो एक इक्वेशन, दो है तो दो इक्वेशन, चार है तो चार इक्वेशन। इसकी संभावना बहुत ज्यादा है और बहुत ही आसान। मैं कहूंगा ये तो छोड़ के ही नहीं आना है, ये तो करना ही चाहिए बिल्कुल, यस इसको तो करना ही करना है। अब बात करें डिटर्मिनेशन ऑफ फंक्शनल रूल। मैंने आपसे फंक्शन में भी कहा था फंक्शनल रूल वाले क्वेश्चन, उसमें कुछ फंक्शनल रूल डिफरेंशिएबिलिटी में आपको बताए गए हैं कि कैसे सॉल्व करके उनका फंक्शन निकाला जाता है। एक बार एक दो के लिए प्रैक्टिस कर लेना। डिफरेंशिएशन ज्यादा दिमाग ना लगाएं, सबसे ज्यादा संभावना पैरामीट्रिक डिफरेंशिएशन की है या फिर इनवर्स, किसी भी फंक्शन के इनवर्स का डेरिवेटिव बिना इनवर्स निकाले, इसी की संभावना है। इसके अलावा कोई संभावना नहीं है, ज्यादा दिमाग लगाने की कतई जरूरत नहीं है। ये बहुत आसान चैप्टर है, ठीक है, इसी की प्रैक्टिस कर लो। पैरामीटर की फॉर्म में फंक्शन दिया है, डिफरेंशिएट करके dy by D x निकालना है। अब बात करते हैं इंडेफिनिट इंटीग्रेशन। अथाह है भैया, लिमिट नहीं है और बहुत ही प्रैक्टिस चाहिए, तो मैं यहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ की पॉइंट्स बता रहा हूं कि भाई ये पढ़ लेना, 90% पॉसिबिलिटी है कि यहीं से क्वेश्चन निकल के आएगा। या तो पार्शियल फ्रैक्शंस प्रैक्टिस कर लेना दो चार क्वेश्चन से, और या फिर इरेशनल फंक्शंस। जी हाँ, इरेशनल फंक्शन का इंटीग्रेशन कैसे करते हैं, क्या सब्स्टिट्यूशन करते हैं, क्या मैनिपुलेशन करते हैं, जी हाँ, इनको देख लेना। और ज्यादा से ज्यादा यदि आप देखो तो ये मैनिपुलेटिंग इंटीग्रल्स, मैनिपुलेटिंग इंटीग्रल्स में आपको करना क्या होता है वो आपको सिखाया गया है कि नॉर्मल, नॉर्मली इंटीग्रेशन में आपको कहीं ना कहीं ऊपर नीचे कहीं भी दाएं बाएं एक एफ देखना होता है और dx के साथ उसका एफ डैश अरेंज करना होता है। यानी जो भी एक्सप्रेशन दिया है उसको इस तरह से मैनिपुलेट करते हैं कि कहीं ना कहीं एक फंक्शन दिखता है और dx के बगल में उसका डेरिवेटिव दिखता है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन कराए हैं। नीचे से हमने x, x power four common निकाला, ऊपर वाला नीचे वाला मिलके नीचे वाले का डेरिवेटिव बन गया। इस तरह के क्वेश्चंस, जी हाँ, ये स्ट्रेट क्वेश्चन होते हैं, इसकी संभावना है। डेफिनेट इंटीग्रल, भैया यहां पर तो और इवन किंग क्वीन प्रॉपर्टी, इनके अलावा कहीं कोई संभावना बहुत ज्यादा नहीं है। एक तो ऑड इवन, ये आपको पता है कि इसमें आप क्या करते हैं, माइनस ए से plus a f x d x यदि आपके पास है तो twice of zero to a f x d x होता है यदि इवन होता है, अदरवाइज जीरो हो जाता है यदि ऑड होता है, ये आपको बताया गया है। इसी तरह से किंग और क्वीन प्रॉपर्टी बच्चे, ये ए से b f x d x, ये प्रॉपर्टी बहुत यूज होती है, आप सबको पता है कि f of a plus b minus x d x होता है और ए से बी। और इसी तरह से यहाँ पे यदि हम जीरो से टू ए की बात करें तो क्वीन वाली प्रॉपर्टी जीरो से टू ए में क्या होता है कि भैया जीरो से टू ए में क्वीन वाली प्रॉपर्टी में भी आपको पता है बच्चा जीरो से a f x plus f of two a minus x, ये वाली प्रॉपर्टी पर भी क्वेश्चन की संभावना बहुत ज्यादा होती है। तो आप ये प्रॉपर्टीज के दो चार क्वेश्चन कर लें। एक लेबनीज थ्योरम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में, काफी समय से इस पर क्वेश्चन लगभग लगभग हर साल पे आ रहा है। और यदि अच्छे क्वेश्चन की बात की जाए, जो रैंकर्स वाले बच्चे हैं उनको कहूंगा कि एक बार इन पर, जिनको रैंक लेके आनी है टॉप 500 के अंदर, टॉप 100 के अंदर, एक बार इन पर जरा अपना ग्रिप मजबूत कर लें। समेशन सीरीज का, यस आपको पता है लिमिट एज अ सम, और इसके बाद एस्टिमेशन, एस्टिमेशन से बहुत गंदे गंदे क्वेश्चन आते हैं, आपको पता है, वो सारी संभावनाएं रैंकर्स के लिए बात करूंगा। आगे बढ़ते हैं बच्चे, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, ये वो सबसे गंदा चैप्टर है यदि मैं आपकी लैंग्वेज में बात करूं, मेरी लैंग्वेज में बात करूं, सबसे बढ़िया चैप्टर जिससे एडवांस का सबसे अच्छा क्वेश्चन बन के निकल के आने की संभावना है, और वो है ये वाला। इसमें टेंजेंट नॉर्मल आसान है, ये एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा 101%, और करके आना, छोड़ के मत आना, दो चार क्वेश्चन करके प्रैक्टिस कर लो। इसके बाद डेरिवेटिव एट रेज में रेट मेजर, इसकी कुछ संभावना है, मैं बहुत ज्यादा संभावना नहीं बोलूंगा, लेकिन फिर भी मैं यहां इसलिए ले रहा हूं, उसका रीजन यह है कि इसका क्वेश्चन आने का मतलब हमारी किस्मत बहुत जबरदस्त है। तो मैं चाहूंगा कि आप इसको थोड़ा सा रिवाइज कर लें, क्योंकि ये बहुत आसान होता है और इसका क्वेश्चन बिल्कुल लॉलीपॉप होती है भैया, ठीक है। इसके बाद ये रैंकर्स, जिनको रैंक लेके आनी है वो थोड़ा सा इस पर ग्रिप कर लें, इसके क्वेश्चन की बहुत ज्यादा संभावना है इस साल। इसके बाद करेंगे आपको मैक्सिमम, ये देखिए एक्चुअली आपको पता है कि एओडी बहुत बड़ा चैप्टर है, tangent normal, rate measure, monotonicity, maxima minima, mean value theorems, जी हाँ बहुत सारी चीजें हैं। तो यहां पे ये सबसे गंदा पार्ट है। एक्चुअली वो करेगा क्या, वो इनकी मिक्सिंग करेगा। मैं आपको फिर कह रहा हूं, इस बार इसका क्वेश्चन तो भैया 100% है कि इनकी मिक्सिंग करके क्वेश्चन आएगा जो सबसे बढ़िया क्वेश्चन होगा पेपर का।
तो रैंकर्स को कहूँगा कि भैया थोड़ा सा कमांड करें, पिछले पीवाईक्यूज कर लें एक बार और बहुत अच्छे से समझ के कर लें, ठीक है। इसके बाद डिफरेंशियल इक्वेशन, कैलकुलस का सबसे आसान चैप्टर मानता हूं मैं, इसका क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है। और इसमें सबसे ज्यादा देखिए ये चैप्टर अपने आप में बड़ा है, लेकिन मैं आपको पूरा तैयार करने की नहीं कह रहा हूं, आप इनका रिवीजन कर लें, 100% इन्हीं में से क्वेश्चन फंसेगा। एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन या लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन आप सब जानते हैं। लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन का मतलब dy by dx plus y p of x is equals to q of x, आप सबको पता है जी हाँ। और इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं, इंटीग्रेशन ई पावर पर पी एक्स का, और फिर इंटीग्रेटिंग फैक्टर से सोल्यूशन निकालते हैं, इसका रिवीजन कर लेना है। एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन वाले क्वेश्चन जिसमें डायरेक्ट किसका डेरिवेटिव है देखना सीखते हैं, वो वाले क्वेश्चन कर लें, इसके बाहर कोई संभावना नहीं है, परेशान नहीं होना है जी हाँ। एरिया अंडर द कर्व, दो ही चीजें करनी है भैया। एक तो कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट जो आपको पता है कि जैसे पैराबोला, दो पैराबोला आपस में क्या एरिया बाउंड करते हैं, इस तरह से एक पैराबोला और एक ये लाइन, ये क्या एरिया बाउंड करती हैं, ये कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट हैं, ये आप याद कर लीजिए, इन पर सीधा सीधा क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी होती है। और इनइक्वालिटी की फॉर्म में यदि कोई कर्व दिया हुआ है तो उनसे बाउंडेड एरिया वाले क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन कर लो इससे, इस वाले, मेरी गारंटी है कि एग्जाम में एक क्वेश्चन आपको मिलेगा और आप करके आएँगे। यस, अगला कोनिक सेक्शन। कोनिक सेक्शन में यदि हम बात करें तो पैराबोला पर नॉर्मल के क्वेश्चंस, पैराबोला में सबसे ज्यादा संभावना नॉर्मल के क्वेश्चन के आने की है। 2006 जब आईआईटी खड़गपुर ने लिया था, नॉर्मल पे पूरा एक कॉम्प्रिहेंशन था, कॉम्प्रिहेंशन नहीं, नॉर्मल पे एक मैट्रिक्स मैथ्स था, सॉरी मैट्रिक्स मैथ्स था नॉर्मल पर, और बहुत आसान सा था। तो नॉर्मल आप पकड़ लेना, इस पे क्वेश्चन आने की सबसे ज्यादा संभावना है पैराबोला में। और इवन if मैंने कहा ना कॉमन टेंजेंट, दो कोनिक या एक कोनिक और एक सर्कल का कॉमन टेंजेंट कॉमन नॉर्मल, इसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लो। आपको पता है कि यदि पैराबोला और इलिप्स में कॉमन टेंजेंट निकालनी हो तो दोनों की टेंजेंट एम फॉर्म में लिखते हैं, y equals to m x plus c की फॉर्म में, दोनों के c इक्वल करके m की इक्वेशन बनाते हैं, m की वैल्यू निकालते हैं। बहुत क्वेश्चन हमने किए हैं, उस पर बहुत ज्यादा संभावना है। वेक्टर्स, जी हाँ, ये फिर एक आसान चैप्टर है, इसमें ज्यादा दिमाग ना लगाएँ। एक तो कोप्लेनरिटी है, तीन वेक्टर कब कोप्लेनर होते हैं जब उनका बॉक्स जीरो होता है। जी हाँ, तीन लाइन कब कोप्लेनर हैं, चार पॉइंट्स कब कोप्लेनर हैं, जब उनसे बनने वाले तीन वेक्टर, जी हाँ, कोप्लेनर हो जाएँ, बॉक्स जीरो करना है, एसटीपी स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, ये सबसे ज्यादा संभावना है, इसलिए मैंने लिखा भी है। इसके ज्यादा कुछ नहीं आता वेक्टर में, बहुत ज्यादा परेशान नहीं होना है। फिर थ्री डी, थ्री डी तो बिल्कुल बहुत ही आसान है, सिर्फ और सिर्फ प्लेन को थोड़ा सा रिवाइज कर लें। प्लेन का रिवीजन मैंने आपसे कहा ना कुछ नहीं है, आपको समझाया था थ्री डी का प्लेन और टू डी की लाइन सेम है, जितने रिजल्ट टू डी की लाइन में लगते हैं वो सब थ्री डी के प्लेन में लगते हैं, बस एक्स वाई के साथ जेड वाला टर्म भी आ जाता है।
जी हाँ, पॉइंट की लाइन से डिस्टेंस आप सबको पता है A X one plus B Y one plus C upon square root of A square plus B square का मॉड होता है। मैं कहता हूं प्लेन की पॉइंट से डिस्टेंस, जी हाँ, A X one plus B Y one plus C Z one plus D upon square root of A square plus B square plus C square. सारे फॉर्मूले वैसे लगेंगे, एक बार उनका रिवीजन कर लेना है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। कॉम्प्लेक्स नंबर आ गया जी, क्योंकि ये फिर सेकंड नंबर का सबसे गंदा चैप्टर जिसमें सबसे गंदे क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी। लेकिन यहाँ हम यदि चाहते हैं कि हम कम समय में ज़्यादा अच्छा स्कोर करें तो एक तो प्रॉपर्टीज देख लें कॉन्जुगेट की और मॉड्यूलस की, इन पर क्वेश्चन की संभावना बहुत हाई है। और दूसरा मैं कहूंगा कि कॉम्प्लेक्स नंबर से यदि क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी है तो 90% पॉसिबिलिटी nth root of unity की है, जिसमें क्यूब रूट ऑफ यूनिटी भी इन्वॉल्व है। यही रिवाइज कर लें, काम बनेगा, 100% बनेगा। प्रोबेबिलिटी एक और गंदा चैप्टर आप सबको पता है। जी हाँ, मैं इसमें यही कहूंगा कि इसका क्वेश्चन सबसे आखिरी में करना है, एओडी के भी बाद में, हमारी कितनी ग्रिप क्यों ना हो, क्योंकि यहां गलती होने की संभावना ज्यादा है, गलत बिल्कुल हम बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। क्या क्या रिवाइज करना है बच्चे? वेन डायग्राम, वेन डायग्राम के एक क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी है। मैं तीन चीजें बता रहा हूं, इनके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, गारंटी है मेरी प्रोबेबिलिटी के अंदर। या तो क्वेश्चन आएगा वेन डायग्राम पे, जी हाँ, और या क्वेश्चन आएगा इंडिपेंडेंट इवेंट्स, और या होगा बेस थ्योरम। आप सबको पता है वेन डायग्राम में जैसे मैंने कह दिया कि भैया आपको कोई एक रिलेशन दे दिया और कहा ये ए है और ये बी है, और आपसे कहा P of A slash B, मान लो आपसे कहा P of A intersection B, A bar intersection B, इसका क्या मतलब है? आप सब जानते हैं इसका मतलब है कि ए नहीं होना चाहिए, बी होना चाहिए, यानी वो इस हिस्से की बात कर रहा है, बी तो हो लेकिन ए ना हो। तो आप सबको पता है इसको मैं P of B minus P of A intersection B देख सकता हूं। जी हाँ, वेन डायग्राम से इस तरह के रिजल्ट निकाल कर क्वेश्चन सॉल्व करने के क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है। और नहीं तो इंडिपेंडेंट इवेंट्स, आप सबको पता है कि दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट कब होते हैं, जब P of A intersection B किसके इक्वल होता है, P of A into P of B. और नहीं तो बेस थ्योरम, जी हाँ, आप सबको पता है कि यहां पर कोई एक इवेंट हो चुका होगा और उसी के कोई हिस्से की पॉसिबिलिटी हमें निकालनी होगी, तो हम क्या करेंगे, वो इवेंट जो हो चुका है, जो हो चुका है उसकी टोटल प्रोबेबिलिटी नीचे लिखनी है, इसी का कुछ हिस्सा काम का होगा ऊपर लिखना है। बेस थ्योरम एक बार इसका रिवीजन कर लीजिएगा, 2 से 4 क्वेश्चन करें और ग्रिप पालें। और ये है जी आपके लिए, मैं यहाँ पर बस इतना सा कहूँगा मेरे बच्चे कि भाई अब आपसे मैं इतना सा जो कहूँगा वो ये कि ये सारा हमने जो देखा है इनको एक बार फटाफट से देखो, दे तेजी से तेजी से हम देख लेते हैं। मैं आपको यहाँ पर निकाल रहा हूँ और आखिरी में मैं आपसे कुछ बोलने वाला हूँ। क्या बच्चे यहाँ पे मेरी तो बस इतनी सी है कि जो भी आपको बताया है आप यकीन मानिए यदि आपने ये सब कर लिया जो मैं आपको एक बार फिर रिवाइज करा दिया हूँ, तो बच्चे मैं आपसे बस इतना सा कहूंगा आखिरी में कि इन्हीं में से क्वेश्चन आएगा, ये कोई रोक नहीं सकता।
जी हाँ, कोई सेटिंग नहीं है, लेकिन अनुभव है पूरा और गारंटेड अनुभव है। और आखिरी में मैं आपसे बस इतनी सी बात कहूंगा कि आप सभी के लिए best of luck. Yes, इन टॉपिक्स की बहुत आराम से तैयारी करें, एक बार रिवीजन कर लें, समय अभी हमारे पास है। माइक्रो लेवल पर जाकर मैंने आपको चीजें बताई कि क्या करना है। बहुत सारे जी मैथ्स में जितने मैंने माइक्रो टॉपिक्स बताए उससे ज्यादा चैप्टर्स हैं। यदि प्रॉपर तरीके से यदि हाँ मैथ्स को हम हाँ एक तरह से कैटेगराइज करें तो, तो इतने कम चैप्टर्स, इतने कम टॉपिक्स मैंने बताए हैं कि आप इनको बहुत आराम से इतने समय में रिवाइज कर सकते हैं। और यकीन मानिए 18 के 18 क्वेश्चन यहीं से फंसेंगे। और कितना भी गलत हो जाए, कितना भी दिन हमारा खराब ना हो, मैं गारंटी लेता हूं 14 से 15 क्वेश्चन इन्हीं टॉपिक से तो आएंगे। यस, तो टॉपिक से क्वेश्चन आने के बाद पेपर जब आप देखे आएंगे तब फिर मिलते हैं, फिर बताएंगे देखो ये आया था ना, ये बताया था ना, ठीक है। तो चलिए बच्चे, ऑल द बेस्ट आप सभी को एक बार फिर गणेश चतुर्थी की हाँ बहुत बहुत शुभकामनाएं। विघ्न हर्ता आपके सारे विघ्न हरे और उस पेपर के दिन के तो सारे विघ्न हर ले, ताकि आपका पेपर बिल्कुल जबरदस्त जाए, फोड़ के आए और घर आके जी हाँ सिलेक्शन के लड्डू खाए। All the best.